shivpuri में महिला से छेड़छाड़ और जूतों से पिटाई का वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने प्रेस नोट जारी कर दी सफाई। madhya pradesh के shivpuri जिले में एक महिला के साथ छेड़छाड़ और विरोध करने पर जूतों से मारपीट का वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने इस मामले में बुधवार को प्रेस नोट जारी कर सफाई पेश की है। shivpuri जिले के रन्नौद थाना पुलिस ने बताया कि सूखा राजापुर गांव की निवासी 25 वर्षीय विवाहिता महिला की रिपोर्ट पर से पुलिस ने आरोपी छोटू उर्फ इंद्रसेन पुत्र रघुराज परिहार उम्र 21 साल निवासी ग्राम सूखा राजापुर के विरुद्ध अपराध क्रमांक एक सौ चौवन बटा तेईस धारा दो सौ चौरानवे, तीन सौ तेईस, तीन सौ चौवन, पाँच सौ छः भादी का पंजीकृत हुआ है, जिसमें आरोपी छोटू उर्फ इंद्रसेन पुत्र रघुराज परिहार उम्र 21 साल निवासी ग्राम सूखा राजापुर को दिनांक उनतीस बारह दो हजार तेईस को गिरफ्तार किया गया था, जो वर्तमान में जेल में निरुद्ध है। आरोपी व फरियादिया दोनों अनुसूचित जाति वर्ग से हैं। फरियादिया द्वारा भी आरोपी पर हंसिया से वार किया गया, जिससे आरोपी का कान कट गया था। यहां आपको बता दें कि महिला ने अपने साथ हुई छेड़छाड़ और मारपीट की घटना की शिकायत मंगलवार को जनसुनवाई में पहुंचकर एसपी रघुवंश सिंह भदौरिया को दर्ज कराई थी। इसके बाद मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस ने आज ये सफाई पेश की है।